ओम स्यंति, जीवन एक बहुत सुंदर यात्रा है, आओ हम इसे सहेज भाव से जीए, मनुस बुद्धी मान प्रानी है, सभी को एक सुंदर बुद्धी प्राप्थ है, लेकिन किसी ने अपनी बुद्धी का सदुपयोग किया, किसी ने दुरुपयोग, किसी ने बुद्धी में सद्विवेक भरा, तो किसी ने अपनी बुद्धी को व्याद से भरपूर कर लिया, कोई गुद्धिमान प्राणी अपने जीवन की यात्रा का बड़ा सुख ले रहा है तो कोई बिलकुल सुख नहीं ले रहा है कई लोगों के पास धन संपदा बहुत है तन्तु वे सुख ही नहीं है वे भूले रहते हैं कि सुक्ष अंती, पवितर्ता, प्रेम, संतोस ये सब भी बहुत बड़ी संपदा है वो केवल स्थूल धन को ही सब कुछ मान कर उसके पीछे दोड़ते रहते हैं धन कमाने के लिए पाप करते रहते हैं कंतु पाप का धन कभी भी मन उसके लिए फली भूत नहीं होता वो उसे सुखी नहीं कर सकता है वो उसकी समझ्याओं को बढ़ाएगा उससे जिन बच्चों की वो बाल ना करेगा वो बच्चे चड़ित रुआन नहीं होंगे कुव यसनों में रथ हो जाएंगे और माबाप के लिए चिंतां और परिशानियों का कारण बन जाएंगे आज यही हो रहा है बहुत बच्चे अपने माबाप के लिए एक बहुत बड़ी समस्या बने हुए हैं और इसके जहां और कारण है वहां एक प्रमुक कारण ये भी है कि उनकी पालना गलत धन से हुई है तो हम जीवन की इस यात्रा को आनंद से भरपूर करें हम सभी तो कितने भग्यवान है कि जब पांच हजार वर्स की हमारी यात्रा पूर्ण होने को आई तो स्वयम भग्वान हमारा साथी बन गया उपर से आया और हमें कहा बच्चे हे आत्माओं तुम बहुत ठक चुके हो तुमने अपने सिर पर बहुत सारे भोज रख लिये है अनेक बंधनों में तुम बंधे हुए हो अब मैं आ गया हूँ तुम्हें मुट करने के लिए आओ मेरे साथ हो जाओ और बाबा कहते हैं बच्चे अपने मन के सारे बोज मुझे दे कर बेफिकर बाजसा बन जाओ तो हम सब की भुद्धी मानी समझदारी इसी बात में है जब भगवान आकर हमारा साथ ही बना है तो मन के सारे बोज उसे दे दे ये मैपन मन उसको बोज हिल करता रहता है मेरे बच्चे मेरी जिम्मेदारी मेरी चिंताएं मैंने ऐसे किया मुझे ऐसा ना हो जाए ये बोज मन को भारी किये रखते हैं ये सब अर्पित कर दें अपने उस खुदा दोस्त को जो हमारे सभी बोज हरने आया है आप सभी को ये सरे इस बात अवस्य स्विकारिये होगी तो हम जीवन की यात्रा को सुखों से वर्बूर करें सुख देते और लेते चलें खुसियां बांठते चलें एक दूसरे के दुख दर्द सुनकर उन्हें सहयोग देते चलें एक दो की समस्याओं में उन्हें बहुत मदद करते चलें हमें ये कभी नहीं भूलना है जैसा व्यवार हम दूसरों से करेंगे वही व्यवार हमें भी कहीं न कहीं से प्रात अवस्य होगा हम यदि खुसी देंगे तो खुसी डबल होकर हमारे पास आजाएगी और हम यदि दूसरों की खुसी चीनेंगे तो हमारी खुसी चीनने वाला भी कोई न कोई आ ही जाएगा इसलिए बहुत अच्छी तरहे इस कर्मों की गती को जानते हुए यह स्विकार कर लेना है कि मेरे साथ जो कुछ हो रहा है उसका जिम्मेदार मैं स्वेम हूं मेरे कर्म हैं मेरे संसकार हैं या मेरे संकल्प हैं जब तक हम उन्हेंचेज नहीं करेंगे तब जीवन की यात्रा सुखों से भरपों नहीं कर पाएगे तो आज सारा दिन हम बहुत अच्छी तरह इस मर्ती में रखेंगे, भगवान हमारा साथी है, यात्रा के अंत में वो हमारा साथी बन करा गया है, खुदा दोस्त बन कराया है, सिर पर छतर चाया बन कराया है, और अब वापिस जाने का समय है, तो खेल पूरा हुआ, हमें ये अपना देरूपी वस्त उतार कर, अपने घर जाना है, सब कुछ यहीं छोड़कर, इसवरी एक खजानों से भरपूर होकर, स्रेश्ट भाग्ये से संपन होकर, अपने घर लोटना है, ये अभ्यास करते रहेंगे, ओम चाल।